अभी खेल बाकी है और मैं जो कहता हूँ वो करता हूँ जनता दल युनाइटेड जो पार्टी है दो हजार चौबिस में ही खत्म हो जाएगी यह निश्चित रूप से लिख लीजिए और अभी तो खेल शुरू हुआ है खेल बाकी है देखिए नितीश कुमार जी पहले भी आधनने थे, अभी भी हैं और आगे भी नहींगे और हम लोगों का तो मुद्द था कि रोजगार मिले नौकरिया मिले निवेश बिहार में आहे बिहार का विकास हो यह हम लोगों का मुद्द रहा है और आप लोग सब लोग जान रहे ह कि आज हमने सुना है कि credit लेने की बात उन्होंने कही है तो कोई credit क्यूंग ना ले हमारे 89 विधायक हैं और उनके जो विधायक हैं वह 45 हैं मंत्री हमारा है विभाग हमारा है तो हम क्रेडिट क्यों ना ले और यही मुख्यमंत्री जी जो 2020 के चुनाओं में कहते थी कहां से पैसा लाएगा कहां से नौकरी देगा तो हमने आपको पता होगा कि हमारी जो सरकार बनी थी इनके नेत्युत में वह 9 अगस्ट 2022 में बनी थी और 15 अगस्ट को मुख्यमंत्री जी ने नौकरी देना उसको हमने एक हफ्ते के अंदर जो है उनसे बुलवाने का क्या जो कहता था संभव है तो हम लोगों ने जिस हिसाब से विकास के काम किये ने नीती लाए टूरिजम डिपार्टमेंट हमारे पास था हमने टूरिजम पॉलिशी लाया आइटी हम लोगों ने लाने का काम किया स्पोर्ट्स पॉलिशी हम लोगों ने लाने का काम किया जो खेलेगा उसको भी नौकरी मिलेगा सरकारी और जो पढ़ेगा उसको भी नौकरी मिलेगा सिक्षा विवा किसका था राश्टी जंतादल के पास था हमारे मंत्रियों ने लगतार जो है नौकरिया देने का काम किया और ये सत्रा महीने में जो काम हुआ है इतिहासिक काम हुआ है जो आज तक पूरे देश में ने हुआ है और ये भाजपा और नितीश जी की तो सरकार सत्रा साल भी रहें तो सत्रा साल बनाम सत्रा महीने जो काम हुआ एक विभाग में वर्ल् निक्तियां पत्र वितरन करने का काम किया यह तिहाचिक काम में किसी भी राज में नहीं हुआ और अब तक हम लोगों के सरकार ने लगभग जो है जो गवर्णन ने भी जो स्पीच दिया अभी 26 जनवरी को तो सारे तीन लाग से उपर की बात कहीं उन्होंने नौकरिया दिया तो किसके राज में हुआ किसका विजन था तो कहीं ना कहीं से जो लोग कहते थे कि इनके लोग काम नहीं करते हम लोगों ने तो इतना इन से करवाया जिनका कोई विजन नहीं था जो ठक गए थे ठके वे मुकमंत्री थे उनको हम लोगों ने इतना काम करवाया तो इतना का सवा की यहां करो नहीं करना चाहते हैं और मिताना अपने लोगों को आस्षास करते हैं कि ना हम में नाराजगे हैं अब टक किया है और उसी हिसाब से हम आगे जंता के की अभी खेल शुरू हुई है अभी खेल बाकी है और मैं जो कहता हूं वो करता हूं और आप लिख के लिए जनता दल यूनाइटेड जो पार्टी है दो हजार चौबिस में ही खत्म हो जाएगी यह निश्चित रूप से लिख लीजिए और अभी तो खेल शुरू हुआ है खेल बाकी है अभी इन लोग जो भी करें लेकिन मेरा पस्ट रूप से मानना है कि जनता हमारे साथ है और हमारा साथ देगी और हम तो भाजपा के लोग को भी धन्यवाद देते हैं चुब कामनाएं देते हैं चलो जनता देल उनाइटेड को अपने साथ लिया जो आप तक नहीं हो पाया था है क्वालिटी ओफ एड्यूकेशन है चिकित्सा में अस्पतालों को बहतर करना है रोजगार देना आर्थिक न्याय देना स्वाहिम सा समुह के मांदेव को दुगुना कराना पॉलिसीज लाना तो इससे सोच रहे थी कि भाई यह नौजवान है हम इतने साल से मुक्यमंत्री हैं अब तक यह काम 17 सालों में भाजपा के साथ डबल इंजन में रह करके नहीं कर पाएं और यह डिप्टी सियम होकर के हैं इनकी रा सब्सक्राइब का फाइल इन लोगों ने रोक रखा है जिसमें लगबग एक लाग से भी उपर नियुक्तियां हैं हम लोग पास भी किया सारी चीज़ें लेकिन लोग कैबिनेट में नहीं आने देरें दो कैबिनेट से नहीं आने देरें चाहे आशा वरकर का भी है यह भी झग़ी मला जलदी तो हम लोग तो देखे काम में विश्वास हैं धितना दिन यह लोग रहें गे इनको कुछ सरकार हम लोगों ने बड़े उमीदों के साथ बनाया था और किस उद्देश के साथ बनाया था वो नितिश कुमार जी ने आपको समय बताने का भी काम किया यह गये हैं इन्होंने इसकी हत्या की है तो जनता इसका जबाब देखिए काम की बात होनी चाहिए कौन क क्या कहता था यह क्या हुआ नहीं हुआ अब यह तो सारा इतियास है लेकिन हम तो आगे के बारे में सोच ले और आगे यही है कि छेल भी वाकी है और हम लोग बिलागर कर के करेंगे जब नितिश कुमार जी हमारे साथ होते थे तो कि自己 कहासा लोग बघ्र शुरू किया वह को प्र inny जरिए बूलता है कोई अरे इंडियागर बंदन मजबूत है ठीक है जो होता है अच्छे के लिए होता है